जारकल के मुख्यमंत्री चंपई सोरिन शुकरवार सुभर राजी इस्तित बिर्सा मुंडा केंद्रिय कारागार पहुँचे और पूर्व मुख्यमंत्री हेमन सोरिन से मुलकात की जानकारी के अनुसार सीयम ने ग्रामिन विकास मंत्री आलम गीर आलम सेव ही मुलकात की हाला कि मंत्री से मुलकात की आधिकारिक पूश्टी नहीं हुई है मुख्य मंत्री चंपई सोरिन शुकरवार सुभ अच्छानक राजी के होटवार इस्तित बिर्सा मुंडा केंद्रिय करागार पहुँचे और अंदर जाकर पूर्व मुख्य मंत्री हेमन सोरिन से मुलकात की दोनों के बीच काफी देर तक बाची चली हाला कि वर्तमान मुख्य मंत्री और पूर्व मुख्य मंत्री के बीच क्या कुछ चर्चा हुई इसका खुलासान नहीं हो पाया मुलकात के बाद निकलने के बाद सीयम चमपई सोरिन ने मीडिया से कोई बात नहीं गी सीयम चमपई सोरिन और हेमन सोरिन के बीच हुए इस मुलकात को लेकर कई तरह के कयास भी लगाय जा रहे है एक कयास यह भी लगाया जा रहा है कि एक जून को संथाल की तीनों सीटों दुमका, राजमहल और गोड़ा पर मतदान होना है इस मुलकात का असर शायद उन सीटों पर भी दिख सकता है वही एक जून को दिल्ली में आयंडिया येगडवंधन की दिल्ली में बैठक है इसे लेकर भी पार्टी की रननीती को लेकर दोनों के भी चर्चा होने के कयास लगाए जा रहे है अपने राजिस जूड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूले